यहाँ पे अगर मैं किसी भी चार्ट में बेसिकली ये जो बार चार्ट आपको दिख रहा है इसमें कैजुअल में सिलेक्ट करता हूँ तो इस कैजुअल का ही सेल्स कितना है, कॉस्ट अमाउंट कितनी है, क्वांटिटी कितनी, ट्रांजेक्शन कितनी, सारी जगह पे कैजुअल का रिफ्लेक्शन दिखाई देगा। अब इस इमेज के कंटेंट मुझे क्या करने हैं, एक्सट्रैक्ट करने हैं, तो मैं इस कंटेंट को एक्सट्रैक्ट भी कर सकता हूँ। राइट क्लिक कीजिए। तो दोस्तों मैंने बैठे बैठे गूगल पे ऐसे सर्च किया गूगल प्रोडक्ट्स, तो मैं आ गया इस पेज के ऊपर और जहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं सौ से भी ज़्यादा गूगल के प्रोडक्ट्स और इतने सारे प्रोडक्ट्स, लेकिन इनमें से काम के प्रोडक्ट कौन से, अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गूगल के ऐसे सात प्रोडक्ट, ये आठ हो गया, सात प्रोडक्ट, जी हाँ सात प्रोडक्ट जो आपके ऑफिस में बहुत काम आएंगे। स्पेशली मैं इनको बहुत इस्तेमाल करता हूँ, तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए कौन से वो सात ऐसे प्रोडक्ट है जो आप ऑफिस में डेली यूज़ करके अपना टाइम भी बचा सकते हैं, अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Product number one, Google Sheets. जी हाँ दोस्तों, ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक कॉम्पिटिटर सॉफ्टवेयर है। बेसिकली Google Sheets आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल अगर आपके कंप्यूटर में डालना है तो उसका लाइसेंस लेना पड़ता है, लेकिन गूगल शीट ऑनलाइन, ये वेब ऐप है, बेसिकली ऑनलाइन आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जो फॉर्मूलाज हम लगाते हैं, जो ऑप्शंस हम यूज़ करते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर हम लोग पिवट टेबल इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर डेटा वैलिडेशन यूज़ करते हैं, कंडीशनल फॉर्मेटिंग यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें आप गूगल शीट में भी कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के लगभग बहुत सारे फॉर्मूलाज यहाँ पे गूगल शीट में यूज आप कर सकते हैं, जैसे वी लुकअप हो गया, मैच एंड इंडेक्स हो गया, और गूगल शीट के अपने कुछ फॉर्मूला जैसे क्वेरी फॉर्मूला है, काफी इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है, ट्रांसलेट फॉर्मूला है, जहाँ पे आप English to Hindi directly translate कर सकते हैं सारे के सारे कंटेंट। अगर आपके पास एम्प्लॉय लिस्ट है, उनको इंग्लिश से हिंदी में आपको ट्रांसलेट करना है एम्प्लॉय के नाम, तो वो आप कर सकते हैं ट्रांसलेट फॉर्मूला की मदद से। तो ऐसे गूगल शीट के अपने कुछ फंडे भी है यहाँ पे। और गूगल शीट का बेनिफिट ये है कि आप कोलाब्रेशन में काम कर सकते हैं, मतलब एक साथ यहाँ पे दस लोगों के साथ आप काम कर सकते हैं। जब आपने आपके शीट में कुछ लिखा है तो वो आप जिनके साथ आपने वो शीट शेयर की है वो सभी देख सकते हैं कि आपने क्या क्या डेटा पे काम किया, राइट। डेटा के इनसाइट्स निकालने के लिए बेसिकली ये काफ़ी यूजफुल टूल यहाँ पे है और जो कि फ्री ऑफ चार्ज गूगल आपको अवेलेबल करके देता है। लेकिन इस गूगल शीट को एक्सेस कैसे कर सकते हैं? गूगल शीट को आप अपने जीमेल अकाउंट से एक्सेस कर सकते हैं। बेसिकली गूगल पे जाकर गूगल शीट सर्च करना है और जीमेल अकाउंट से एक्सेस कर सकते हैं। वहाँ पे एक्सेल की तरह रोज और कॉलम्स आपको सब एक्सेस करने के लिए मिल जाते हैं, डेटा टाइपिंग के लिए मिल जाते हैं। सो अगर आपको इसका डिटेल में सीखना है तो इसके ऊपर ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया है, जो कि ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा। जितने भी प्रोडक्ट यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ उनके ऊपर मैंने वीडियोस ऑलरेडी बना दिए हैं और उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डोंट वरी। या सारी लिंक्स को मैं एक जगह पे रखता हूँ ताकि सारे के सारे ट्यूटोरियल्स आप एक्सेस कर सकते हो। इन सारे ट्यूटोरियल को मैं मेरे एप्लीकेशंस के ऊपर लिंक कर दूंगा, कहाँ पे मैं आगे आपको बता दूंगा, ताकि वहां से वो ट्यूटोरियल आप आसानी से देख पाए। ओके, तो सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि भाई गूगल शीट ये प्रोडक्ट यूज करो जो कि नंबर वन टूल है डेटा इनसाइट्स निकालने के लिए, डेटा के ऊपर काम करने के लिए। दूसरे प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं। डेटा की इनसाइट निकालने के लिए बस एक ही प्रोडक्ट नहीं गूगल शीट, उन्होंने एक और माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट का कॉम्पिटिटर प्रोडक्ट बनाया जो कि माइक्रोसॉफ्ट का एक पॉपुलर प्रोडक्ट है, बिजनेस इंटेलिजेंस के लिए माइक्रोसॉफ्ट पावर बीआई, उसके कंपटीशन में गूगल ने निकाला है Google Looker Studio. इसका नाम पहले डेटा स्टूडियो हुआ करता था, अब Google Looker Studio basically. So Google Looker Studio के अंदर डेटा के आप इनसाइट्स निकाल सकते हैं, डेटा के इनसाइट्स निकाल के आप अलग अलग विजुअल्स में उसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाना चाहूंगा स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आपको एक डैशबोर्ड दिखाई दे रहा है which is interactive dashboard. So what is mean by interactivity, let me tell you. Here it is, you can look over on screen. यहाँ पे अगर मैं किसी भी चार्ट में बेसिकली ये जो बार चार्ट आपको दिख रहा है इसमें कैजुअल में सिलेक्ट करता हूँ तो इस कैजुअल का ही सेल्स कितना है, कॉस्ट अमाउंट कितनी है, क्वांटिटी कितनी, ट्रांजेक्शन कितनी, सारी जगह पे कैजुअल का रिफ्लेक्शन दिखाई देगा। इवन मैप में भी अगर मैं फॉर्मल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया और फॉर्मल वहाँ पे ऊपर के आंकड़े भी चेंज है, सारे नंबर चेंज है। I mean to say semi formal यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर के सारे नंबर यहाँ पे रिफ्रेश हो जाएंगे। मतलब जो भी फिल्टर आप यहाँ पे लगा रहे हो वो फिल्टर यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। यहाँ पे मैप में भी देख लो, और अगर मैं इस पर दोबारा क्लिक करता हूँ तो ये फिल्टर हट जाता है और मैप में भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं, सब जगह पे। इवन आप डोनट चार्ट में जाइए, यहाँ पे सिंगल मंक ये जो थर्टी फाइव परसेंटेज है ये मैंने सेलेक्ट किया, तो जैसे मैंने ये सिलेक्ट किया तो टोटल सिंगल मंक का सेल्स अमाउंट कितना है, कॉस्ट कितना है, क्वांटिटी कितना है, कितने ट्रांजेक्शन हो चुके हैं। बेसिकली एक सेल्स रिपोर्ट है वेव शूज कंपनी का। तो ये टोटल एनालिटिक्स मुझे यहाँ पे मिल रहा है by clicking on particular chart, particular location. जैसे यही उत्तर प्रदेश लोकेशन पे मैं क्लिक करूंगा तो खाली उत्तर प्रदेश ही दिखाई देगा, राइट। दोबारा मैं उत्तर प्रदेश हटाना चाहता हूं, महाराष्ट्र क्लिक करता हूं तो मैप में भी आप देख सकते हैं महाराष्ट्र आ जाएगा, सब जगह पे आप महाराष्ट्र का ही सेल्स देख पाओगे। And that is what interactivity. Basically ये चीज़ें पावर बीआई में होती है। पावर बीआई थोड़ा सा एडवांस लेवल पे होता है, बहुत यूजफुल होता है, कंपनीज में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, लेकिन ये Google Looker Studio के अंदर भी हम क्रिएट कर सकते हैं। और ये कैसे जानने के लिए इसका भी एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी क्रिएटेड है, उसको मैं आपको बताऊंगा कहां पे कैसे देखना है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ। ये मैंने सेकेंड प्रोडक्ट बताया। ये बेसिकली एक और बात बताना चाहूंगा इस प्रोडक्ट के बारे में जो मैं बताना भूल गया था, but let me tell you guys. ये प्रोडक्ट जो Google Looker Studio Microsoft Power BI का कॉम्पिटिटर है, लेकिन यहाँ पे गूगल शीट के अंदर से डेटा ये लेता है, उसके ऊपर के डैशबोर्ड आप बना के इसे आसानी से आप शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक शेयर बटन दिया है, जहां से आप क्या कर सकते हैं, गेट रिपोर्ट लिंक से इस लिंक को अगर मैं आपको व्हाट्सएप पे शेयर करूं तो आप इसे आसानी से अपने मोबाइल में भी देख सकते हैं। इवन मेरे कंपनी के जितने भी डैशबोर्ड है, जैसे कि अटेंडेंस डैशबोर्ड, सेल्स डैशबोर्ड, ये सारे के सारे मेरे मोबाइल में यहाँ पे आ जाते हैं, राइट। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डैशबोर्ड मैंने लुकर स्टूडियो में बनाया है और जो कि यहाँ पे अलग अलग की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के साथ मोबाइल में मुझे दिखाई देता है कि भाई आज कौन से एम्प्लॉय ने छुट्टी ली है, क्या किया है, सब कुछ यहाँ पे पता चलता है। इवन सेल्स भी पता चलता है, आज का सेल्स क्या है, कौन सा बेसिकली सेल्स ज़्यादा है, कौन सा कम है, सब कुछ यहाँ पे मुझे पता चलता है statistics because of this Looker Studio. और ये आप फ्री यूज कर सकते हैं। पावर बीआई सर्विसेज यूज करने के लिए पेड करना पड़ता है, क्योंकि जब आप उसको शेयर करना चाहोगे डैशबोर्ड किसी के साथ तो उसका सर्विसेज लेना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे Google Looker Studio free of charge रहता है। सो अगेन ये एक काम का प्रोडक्ट है, अगर आपने नहीं सीखा है तो ज़रूर सीख लो इसे भी। अब बढ़ते तीसरे प्रोडक्ट की तरफ, जो मैं अपने ऑफिसेस में डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ, राइट। जैसे Google Looker Studio, Google sheet हम यूज़ करते हैं, वैसे ये प्रोडक्ट भी यूज़ करते हैं जिसका नाम है Google Meet. जब आप Google Meet के पेज पे आ जाते हो, यहाँ पे न्यू मीटिंग सिंपल सा बटन है, यहाँ पे स्टार्ट इंस्टेंट मीटिंग पे आप क्लिक करके तुरंत मीटिंग स्टार्ट कर सकते हैं और वो लिंक अपने कलीग के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, अपने क्लाइंट के साथ शेयर करके तुरंत आप मीटिंग में ज्वाइन हो सकते हैं। आप अपनी स्क्रीन में मीटिंग में शेयर कर सकते हैं, आप वॉइस वीडियो सब कुछ दिखा सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये इंस्टेंट मीटिंग लेने के लिए बहुत यूजफुल सॉफ्टवेयर है। अगेन ये जूम का एक कॉम्पिटिटर ऐप है। बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में भी मीटिंग लेने के लिए टीम्स है, लेकिन वो ऑफिस 365 में आपको मिलता है माइक्रोसॉफ्ट में। और साथ में जूम एप्लीकेशन पे भी आप मीटिंग ले सकते हैं, लेकिन वहाँ पे 30 से 40 मिनट ही फ्री रहता है, राइट। लेकिन यहाँ पे Google Meet में आप एक घंटा मीटिंग ले लो, दो घंटा मीटिंग ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो यहाँ पे जाकर स्टार्ट एंड इंस्टेंट मीटिंग पे क्लिक करके आप इंस्टेंट मीटिंग यहाँ पे ले सकते हैं। मीटिंग कंडक्ट करने के लिए यहाँ पे बहुत ही यूजफुल सॉफ्टवेयर है आपके ऑफिस के अंदर, आप इसे डेली इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे कैसे इस्तेमाल करना है, again I am going to tell you कि एक प्रॉपर मैं लिंक आपको एक साथ सभी एप्लीकेशंस का दे दूंगा, जहां पे जाकर इसके आप ट्यूटोरियल्स देख सकते हैं, वो आगे मैं बताऊंगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, जो कि नेक्स्ट प्रोडक्ट है Google Drive. जी हाँ, Google Drive बेसिकली एक ऐसा स्टोरेज लोकेशन है जहां पे रिलायबल स्टोरेज आप इसे बोल सकते हैं, जहां पे आप अपनी 15 जीबी तक की फाइल स्टोर करके रख सकते हैं। आपकी फैमिली के इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ्स हो सकते हैं, आपके कुछ पर्सनल जो केवाईसी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आप अपलोड करके रख सकते हैं। साथ ही में आप यहाँ पर रख सकते हैं अपने ऑफिस के डॉक्यूमेंट्स 15 जीबी तक फ्री ऑफ चार्ज रख सकते हैं। इससे अलावा अगर आप गूगल का पेड सब्सक्रिप्शन लोगे तो आप सौ जीबी दो सौ जीबी का भी मिल जाता है आपको ईयरली बेसिस पे। लेकिन 15 जीबी मेरे ख्याल से अपने पर्सनल डॉक्यूमेंट्स के लिए काफ़ी बड़ी जगह है जहाँ पे आप सारा डेटा यहाँ पे रख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे अगर आपने कोई इमेज अपलोड की, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक इमेज अपलोड की एग्जाम्पल के लिए। अब इस इमेज के कॉन्टेंट मुझे क्या करने हैं, एक्सट्रैक्ट करने हैं, तो मैं इस कॉन्टेंट को एक्सट्रैक्ट भी कर सकता हूँ। राइट क्लिक कीजिए, ओपन विथ गूगल डॉक्स। ये Google Drive में अगर आप फाइल अपलोड करते कोई भी इमेज, तो राइट क्लिक करके उस कंटेंट को गूगल डॉक्स में अगर आप ओपन करते हो तो उसके अंदर के कंटेंट को आप एक्सट्रैक्ट करके भी ले सकते हैं टेक्स्ट फॉर्म में अगर आपको चाहिए तो। ये देखिए, तो कोई भी इमेज आप अपलोड करके एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ये भी Google Drive का बेनिफिट है। लेकिन Google Drive के ऐसे और भी बेनिफिट है जो कि उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो है ट्यूटोरियल फॉर्म में, उसकी लिंक आपको मैं बाद में बता दूंगा। तो Google Drive यूज करना मत भूलिए यार, फ्री में मिल रहे गूगल के प्रोडक्ट, इसके लिए बस जीमेल आईडी चाहिए and then you can use it. अब हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है गूगल का। इसे बताने से पहले मैं बताना चाहूंगा कि आप अगर किसी को रिमोटली हेल्प करना चाहते हैं, मतलब जैसे एग्जांपल ले लो, आपका एक दोस्त है जो कि पुणे में है और आप मुंबई में हो, तो आपको उसे हेल्प करना है कुछ पर्टिकुलर कंप्यूटर की सेटिंग्स के बारे में, लेकिन उसे वो नहीं आ रहा है, राइट। कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करने में हेल्प करनी है, तो आप उसका सिस्टम रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं। पूरा पूरा पीसी आप रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं Google Remote Desktop इस एप्लीकेशन की मदद से। जी हाँ, यहाँ पे रिमोट डेस्कटॉप की मदद से आप सिस्टम पे एक्सेस कर सकते हैं, मोबाइल टू सिस्टम पे एक्सेस कर सकते हैं और काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे आप स्क्रीन शेयर भी कर सकते हैं, सामने वाले की स्क्रीन एक्सेस करके उसके स्क्रीन पे सारी सेटिंग्स भी आप कर सकते हैं। तो किसी को भी रिमोटली टेक्निकल हेल्प प्रोवाइड करनी है तो आप गूगल क्रोम डेस्कटॉप को इंस्टॉल करके रखिए। ये क्रोम एक्सटेंशन रहता है, ये इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्टली उसका सिस्टम एक्सेस कर सकते हैं और ये काफ़ी यूजफुल है अगर आप टेक्निकल किसी को सपोर्ट देना चाहते हो तो, राइट। तो ये गूगल क्रोम डेस्कटॉप सबके काम का है और उसके बाद का जो प्रोडक्ट है वो भी सभी के काम का है, वो है Google Forms. जी हाँ दोस्तों, अगर आप सर्वे कंडक्ट करना चाहते हैं तो आप Google Forms बनाइए, आप कस्टमर का डेटा कलेक्ट करना चाहते हैं तो गूगल फॉर्म बनाइए। सिंपल है, आप बस उसको मोबाइल पे व्हाट्सएप पे लिंक भेजेंगे, उसके सामने एक कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा, जहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसने अगर उस लिंक पे क्लिक किया तो वो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का फॉर्म ओपन होगा और आप उससे जो भी कलेक्ट करना चाहते हैं, name, email, address, phone number, comment, सारी चीजें आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। इवन उसका फोटो भी आप कलेक्ट कर सकते हैं। इवन गूगल फॉर्म के अंदर आप टेस्ट भी कंडक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, कोई भी एग्जाम आप कंडक्ट कर सकते हैं और साथ में उसे सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं, राइट। ये गूगल फॉर्म बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट है, मैंने बहुत बार यूज़ किया और हमेशा मैं यूज़ करता हूँ। आप सभी का सपोज वेबिनार रहता है, मेरा एवरी संडे एक लाइव वेबिनार रहता है, तो आप सभी का डेटा कलेक्ट करने के लिए मैं जिनको भी वेबिनार ज्वाइन करना है बेसिकली, तो आपको वेबिनार ज्वाइन करने के लिए मैं गूगल फॉर्म देता हूँ, उसमें आप गूगल फॉर्म भरते हो, मेरे पास डेटा आता है, फिर मैं आपको लिंक भेजता हूँ वेबिनार की। तो इस तरह से ये गूगल फॉर्म भी आप काम में ला सकते हैं, जो कि बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट है, right. And the next product that is Google Bard. Basically एक एआई टूल है और एआई टूल यानी कि चैट जीपीटी का कॉम्पिटिटर है, बट चैट जीपीटी इतना पावरफुल नहीं है। जैसे कि Google Bard के ऊपर आप एक इमेज अपलोड करते हो, यहाँ पे इमेज अपलोड का भी ऑप्शन है, तो वो उस इमेज की पूरी स्टेटिस्टिक बताता है कि भाई ये एक स्पाइन की इमेज है और उसमें क्या क्या कितने बोन्स है, सारी चीज़ें यहाँ पे उसने बता दिया। यहाँ पे प्लस करके अपलोड इमेज का ऑप्शन है, इमेज ऐड करके, बट ये इतना एक्यूरेट नहीं है। फिर भी यहाँ पे न्यू चैट में जाकर आप बहुत सारा असिस्टेंट इसकी मदद से ले सकते हैं। हेल्प और सॉल्व प्रॉब्लम यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्लिक करेंगे तो वो बोल रहा है find videos how to how to use Google sheet, right. ये मैंने लिख दिया तो वो उससे रिलेटेड वो वीडियो फाइंड आउट करेगा। ये इंटरनेट से डायरेक्टली कनेक्टेड है। सो गूगल शीट कैसे यूज करना है उससे रिलेटेड वीडियो फाइंड आउट करेगा। And not just that guys, ये आपको बहुत सारे और भी हेल्प यहाँ पे कर लेता है, जो कि एक जनरेटिव एआई बेसिकली ये भी। सो इसकी मदद से भी आप बहुत सारे अपने ईमेल लिखना है आपको, या फिर आपको स्क्रिप्ट लिखनी है, ब्लॉग लिखने हैं, तो उसके लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं Google Bard, ये एआई टूल। तो ये सात प्रोडक्ट मैंने आपको बता दिए, सात, अब राइट बोला, सात प्रोडक्ट मैंने बता दिए। इसमें से सबसे ज़्यादा यूजफुल कौन सा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ ही में इन सारे प्रोडक्ट के ट्यूटोरियल वीडियोस देखने के लिए स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे आपको जाना है। ध्यान से देखिए, डिस्क्रिप्शन में मैंने स्किल कोर्स एप्लीकेशन लिंक दी दी है, जहां पे जाने के बाद मतलब इंस्टॉल कर लेना है आपको। स्टडी मटेरियल नाम का एक फोल्डर मिलेगा, याद रखिए सारे वीडियोस एक जगह पे मिलेंगे आपको। स्टडी मटेरियल नाम के फोल्डर में ही आपको ये सारे वीडियोस एक साथ गूगल के प्रोडक्ट मिलेंगे, जहां पे ये सारे के सारे प्रोडक्ट के वीडियोस आप एक साथ देख सकते हैं। ट्यूटोरियल पॉइंट ऑफ वीडियो जितने भी है ये सारे वीडियोस वहां पे मैं आपको लिंक करके देने वाला हूँ। You can check there and all the videos कि भाई ये प्रोडक्ट कैसे इस्तेमाल करते हैं फ्री ऑफ चार्ज। और इनके ऊपर डेडिकेटेड कोर्स भी मैंने डिजाइन किया। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो गूगल शीट का पूरा पूरा कोर्स आप इनरोल कर सकते हैं। Google Looker Studio का कोर्स है हमारा, वो भी आप इनरोल कर सकते हैं, वो भी स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे अवेलेबल है।
तो फिलहाल तो इतना ही आज के वीडियो में। और एक चीज़ बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोग कमेंट में हमेशा पूछते हैं सर आपका लाइव वेबिनार कब रहता है, लाइव हम आपसे सीखना चाहते हैं। तो हमारा लाइव वेबिनार एवरी वीकेंड पे रहता है, जो कि हम एआई टूल का इस्तेमाल करना सिखाते हैं एक्सेल के अंदर कैसे करना है। बेसिकली अब एआई इतना पावरफुल हो चुका है, चैट जीपीटी इतना पावरफुल हो चुका है, जहाँ पे हम अपने एक्सेल की फाइल अपलोड करके वहाँ पे एआई को बोल सकते हैं कि इस फाइल के साथ ये करो। लेकिन कैसे अगर जाना है तो वेबिनार में दो घंटे का वेबिनार रहता है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। अपकमिंग संडे का वेबिनार अगर आपको ज्वाइन करना है, वो संडे की सीट फुल रहेगी तो नेक्स्ट संडे का वेबिनार मिलेगा, राइट। तो आप वो ज्वाइन कर सकते हैं, या गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा वहाँ पे, उसे आप फिल करके रखो, जब भी वेबिनार रहेगा आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। और वो वेबिनार पेड रहेगा, नाइन रुपीज़ एक चॉकलेट से भी कम प्राइस में आप इनरोल कर सकते हैं। फिलहाल तो ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल भी रखना, सीखते रहना, लोगों को स्मार्ट बनाते रहना, खुद भी स्मार्ट बनना। Bye bye.